हारु फीक्स वान प्लस सेवेंटी प्रो एर स्पीकर प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों आगर आप सभी का तिकर आज यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप यह अपने वान प्लास के डिवाइस में एर स्पीकर नोट व और वश्यद्fold करते जब आप कोई कोई रहते हैं या फिर किसी को बात करते हैं छीके अगर आप किसी में वादेकर तो वह घुड़ जो है दोस्तों अब के पोई ऑप特 कर से पहुंचते हैं औहीं जोस्तों कर खराब होगां एर स्पीकर काम नहीं वे लिए फिचर काम पताने वाला उसी को फोलो करना है इस्टेबाइस प्रोसेस बताया जाएगा तो आपको भी उसी स्टेब वाइस सोलुशन को फोलो करना है एंड आपका प्रॉब्लम सॉल्फ वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रॉटर पर फॉलो करके मेंसेज कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं एंड सबसे पहले दोस्तों इसको फीक्स करने के लिए आपको मोबाइल रिश्टार्ट करना होगा उसके बाद जाना होगा सेटिंग पर ठीक है मोबाइल को रिश तो यह रहा दोस्तों अभी आपको क्या करना है इस तोरेज पर जाना है क्लिए स्टोरेज पर क्लिक करना है ओके कर देना है डेटा क्लियर करने के बाद मेक शूर आपके सारे इसको अपडेट करना है है यहाँ फॉंण सर्वस तीज Though तो फॉंण सर्वस सर्च करने के बाद दोस्त्त वैं इसको अपडेट करना लिखा है यह आ पहुंद देख सकते好的 लिखा हुआ हाई तो अपडेट कर देना है अपडेट करने के बाद चेक करके देखें अगरmeter सौल्फ हो जाता है तो ठीक है अगर आपको यह भी प्रैलिम हो रहा है तो चेक करें आपका कुई मोबाइल केस से कवर तो नहीं ए एरस्पीकर के एरिया ठीक है एक एयरस्पीकर का एरिया जोए दोस्तो dropping नहीं होना चाहिए किसी भी चीज से तो उनको अगर कोई चीज सको कवर्ट कर रहा है तो को क्लियर करें ठीक है उसके बाद दोस्तों आप री चेक करके देख सकते हैं तो यह सारे सोलुशन अभी हाँ पर फोलो कर सकते अगर आपका एर स्पिकर काम नहीं करते हैं तो यह सब करने के बाद दोस्तों अगर प्रोलेम सॉल्फ हो जाता है तो अच्छी बाद है लेकिन अ रिमॉफ वाटर एंड फिक सांट तो आपको इंस्टोल करके इसको जो है लाउट वोईस पे प्ले करना है ठीक है यहाँ पर देख सकते क्लीनिंग का ऑप्शन होगा पोस और स्टॉप का बटन यहाँ पर आपको मिल जाएगा यहाँ पर देख सकते कुछ इस प्रकार से यह काम करेगा और दोस्तों जबी आप इस सांट को प्ले कर रहें अपना वोल्याम को लाउट करके प्ले कीजिए ठीक है इससे आपका स्पीकर वगएरा में कुछ यहाँ पर डस्ट वगएरा रहेगा तो वह सब भी क्लियर होगा तो यह सारे चीज़ आप फोलो कर सकते हैं तो जैसे ही दोस्तों सफ़्याट करेगा अगर हाट्वेयर लीज प्रोब्लेम नहीं है तो फीक्स होजेगा ठीक है अगर हाडव्यर ली प्रोलेम नहीं हुआ है कुछ software के इश्यू के वज़े से आपको दिक्कते हो रहा है तो सिस्टेम का अपडेट करने से इस तरीके का प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाते हैं तो आप सिंप्ली यह सारे सॉलिशन फोलो करके देख सकते हैं मान लिजे बाइए इनी चंस सारे सॉलिशन करने के बाद भी प्रॉब्लम स्स्वल्फ नहाँ हो तो क्या कर सकते हैं तो दोस्तों किसी किसी भी टेक्निशन के मदद ले लीजेगा ठीक है वह आपके प्रॉब्लेम को सॉल्व करके देगा तो खुछ इस प्रकार से दोस्तों इस सॉलुशन को क्या जाते हैं उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसने होगा टैंक्स पूराचिंग